नमस्ते, स्वागत है आप सभी का। आज हम बनाएंगे मखाने मूंगफली और ड्राई फ्रूट का बहुत ही हेल्दी स्नेक्स। इसे आप टी टाइम मंचिंग के लिए और बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। इसे आप एयर टाइट डब्बे में रखकर कई महीनों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले अगर चैनल पर नए हैं तो इसे Subscribe कीजिए और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे कि हमारी लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बनाने के लिए यहाँ मैं सबसे पहले कढ़ाई में एक चम्मच देसी घी डाली हूँ। ये बहुत कम घी में बनकर तैयार हो जाता है, ज़्यादा इसमें घी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। यहाँ घी मेल्ट हो गया है। घी के मेल्ट हो जाने पर यहाँ मैं थोड़े से बादाम डालूंगी और उसे मैं अच्छे से रोस्ट करूँगी। गैस का फ्लेम यहाँ लो मीडियम रहेगा। लो मीडियम फ्लेम पे ही अच्छे से हमें इसे भूनना है और कंटिन्यू हमें चलाते रहना है। सिर्फ हल्का सा जब ये भून जाए फिर इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। बादाम को अच्छे से छानकर मैं दूसरे बर्तन में शिफ्ट कर दूंगी। ये देखिए, अब जो बची हुई घी है उसी में मैं लंबे में देखिए कटा हुआ है ये गरी है, इसको भी मैं अच्छे से भून लूँगी। पर गरी को बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ हल्का सा जब खुशबू आने लगे फिर इसे हम निकाल देंगे। देखिए यहाँ पर हल्का सा कलर आ गया है, बस इतना ही कलर हमें चाहिए। इसी स्टेज पर इसे भी हम दूसरे बर्तन में शिफ्ट कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। फिर उसी घी में जो घी बचा हुआ था, ये थोड़े से काजू हैं, एक काजू को मैं भाग में कर दी हूँ, उसको भी मैं हल्का सा रोस्ट कर दे रही हूँ। काजू भी हल्का सा रोस्ट हो गया है। इसे भी मैं, जिसमें मैं गरी और बादाम डाली थी ना, उसी बर्तन में इसे भी मैं शिफ्ट कर दे रही हूँ। अभी भी कढ़ाई में थोड़ी सी घी बची हुई है, उसी घी में मैं आधी कटोरी मूंगफली डालकर भूनूंगी। मूंगफली को भी लो मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे। ज़्यादा तेज़ आंच रहेगा तो मूंगफली जल जाएगी और अंदर कच्चा ही रह जाएगा। मूंगफली को इस तरह लगातार चलाते रहना है ताकि मूंगफली जले ना और अच्छे से भून जाए। धीरे धीरे देखिए चटकना शुरू हो गया है, ये देखिए, और अच्छे से भुन भी गया है। इसी स्टेज पर हमें मूंगफली को निकाल देना है। फिर उसी कढ़ाई में एक चम्मच में देसी घी डालूंगी। घी जब मेल्ट हो जाए तो मैं वन फोर्थ चम्मच सौंफ डाल दूँगी। जब सौंफ चटकने लगे तो इसमें मैं करी पत्ता डाल दूँगी थोड़े से। सौंफ डालना इसमें लेकिन बहुत ज़रूरी है, इससे बहुत अच्छी खुशबू आती है और टेस्ट भी बढ़ जाता है। फिर इसमें मैं एक कटोरा Makhana डाल दूँगी। मखाने को भी हमें अच्छे से धीमी आंच पर भूनना है, लगातार चलाते हुए, ताकि Makhana भी अच्छे से भून जाए और क्रिस्पी हो जाए। देखिए यहाँ पर हल्का सा मखाने का कलर चेंज हो गया है, लाइट गोल्डन ब्राउन हो गया है। इसी स्टेज पर हम इसे भी निकाल देंगे। हाँ, एक बात और, इन सारी चीज़ों में आपके पास जो भी सामान कम या ज़्यादा हो आप उसी हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जो सामान ज़्यादा हो उसे ज़्यादा मात्रा में डालें और जो सामान कम है उसे कम मात्रा में। इससे टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। फिर इन सारी चीज़ों को मैं एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर दे रही हूँ ताकि अच्छे से सारी चीज़ों को मिलाया जा सके। ये वन फोर्थ चम्मच लाल मिर्च पाउडर है, इसे डाल दे रही हूँ। ये थोड़े से काला नमक है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, इसे भी मैं डाल दे रही हूँ। और ये सादा नमक, नमक आप स्वाद अनुसार के हिसाब से डालें। और ये चाट मसाला है, इसे डाल दे रही हूँ। आप इसमें काली मिर्च पाउडर का भी यूज कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पर नहीं डाली हूँ। इन सारी चीज़ों को आप अच्छे से मिला दें। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाने के बाद ये जब रूम टेम्परेचर पर आ जाए तो फिर आप इसे एयरटाइट डब्बे में डालकर महीनों तक स्टोर करके रख सकती हैं। इसे आप चाय के साथ ले सकते हैं और बच्चों को जब कुछ हेल्दी टिफ़िन में देना हो तो आप इसे दे सकती हैं। बच्चे भी इसे बहुत शौक़ से खाते हैं। इस हेल्दी स्नेक्स को बनाने में बहुत कम समय लगता है और कोई मेहनत का काम नहीं है, जो बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में इसे शेयर करें। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.